नमस्कार सभी का, मेरा नाम है कृष्ण मोहन और आप देख रहे हैं KMTalks. आज हम बात करने वाले हैं coffee के बारे में। तो World Coffee Conference के बारे में हम लोग आज बात करेंगे। ये चर्चा में क्यों है? चर्चा में इसलिए है क्योंकि क्योंकि इस बार का जो World Coffee Conference हो रहा है वो हो रहा है Bengaluru में, ठीक है ना। और ये इसका पांचवा संस्करण है जो कि होगा 25 सितंबर से लेके 28 सितंबर के बारे में। तो आइए कुछ हम लोग जब बात कर लेते हैं World Coffee Conference के बारे में। तो ये ऐसा पहली बार हो रहा है कि ऐसा कोई इवेंट, ऐसा कोई कॉन्फ्रेंस India में आयोजित किया जा रहा है। It is the first time India is hosting the conference. इसके पहले वाले जितने एडिशन थे वो लंदन में हुआ था 2001 में, फिर ब्राज़ील में हुआ 2005 में, फिर ग्वाटेमाला में हुआ 2010 में, फिर आखिरी बार हुआ था इथोपिया में 2016 में। 2023 में हो रहा है India के बेंगलोर में। इस इवेंट को जॉइंटली ऑर्गेनाइज किया गया है coffee बोर्ड द्वारा, इस, फिर इसमें आता है ministry of commerce and industry और इसमें आता है इंटरनेशनल coffee ऑर्गेनाइजेशन। अगर हम इस कॉन्फ्रेंस के मैस्कॉट की बात करते हैं तो इस, इस कॉन्फ्रेंस का जो मैस्कॉट है वो है coffee स्वामी। थीम क्या है? Sustainability through circular economy and regenerative agriculture. दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से, mascot of the conference that is coffee Swami and theme sustainability through circular economy and regenerative agriculture. कुछ हम लोग की फैक्ट्स जान लेते हैं इस इंटरनेशनल coffee ऑर्गेनाइजेशन की। तो ये जो बॉडी थी इसको सेटअप किया गया था 1963 में under the guidance of United Nations. किस लिए किया गया था? ताकि इकोनॉमिक मतलब ताकि बूस्ट किया जा सके economic importance of coffee globally, ठीक है ना। ये मात्र एक इंटर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है coffee के लिए जो कि रिप्रेजेंट करता है 93% of world coffee production and 63% of world coffee consumption. India जो है इसका मेंबर है। कुछ हम लोग coffee कल्टीवेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो बेसिकली वर्ल्ड में ना दो तरह की coffee की वैरायटी होती है। एक होती है coffee अरेबिया, ठीक है ना, अरेबिका, ठीक है ना, और दूसरी होती है coffee कैनिफोरा। अगर हम क्लाइमेटिक कंडीशन की बात करते हैं तो इसके लिए हमें हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट चाहिए। और टेम्परेचर की बात करते हैं तो 15 डिग्री सेल्सियस से लेकर 28 डिग्री सेल्सियस के बीच में टेम्परेचर चाहिए। रेनफॉल की बात करते हैं तो रेनफॉल इसको चाहिए 152 टू 50 सेंटीमीटर तक के लिए, ठीक है ना। अगर हम बात करते हैं कि India में coffee प्रोडक्शन के लिए कौन-कौन से स्टेट्स हैं, तो बेसिकली कर्नाटका जो है ना वो 70% of the total coffee produce करता है। उसके अलावा केरला हो गए, तमिलनाडु हो गए, आंध्र प्रदेश हो गए और उड़ीसा हो गए, ठीक है ना। तो ये वीडियो थी, हमने बा-, केवल बात की है कि इस बात को World Coffee Conference हो रहा है और India में हो रहा है। India में कहाँ हो रहा है? Bengaluru में हो रहा है। किस तारीख को हो रहा है? तो 25 सितंबर से 28 सितंबर के बीच में हो रहा है। मैस्कॉट क्या है इसका? coffee स्वामी। थीम क्या है? Sustainability through circular economy and regenerative agriculture.
मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।